कि अधियर स्टूरेंट्स वर टूरेट ऑफ इगिस कंट्रोल स्ट्रेक्चर और हमारा कूर्श है अडवान्स पाइटन प्रोग्रामिंग प्रीवेस लेक्चर में हमने पड़ा हाता है कि इफ क्या होता है और उसकी हमने लिमिटेशन देखी थी कि अगर इफ की कंडिशन टूर तो उसकी जो बाड़ी होती है वह एक्जिक्यूट होती है और अगर फॉल्स हो तो उसके में खुछ भी नहीं होता अब उस चीज को हमने किस तरीक किसे हैंडल करना है वह आज की लेक्चर में हम देखेंगे वह देखेंगे test expression is true and the other when it is false in any situation one block is executed and the other is skipped in if-else statement अब इसमें होता क्या है कि अगर true होगी तो एक block execute होगा और दूसरा skip हो जाएगा और अगर false होगी तो दूसरा execute होगा और पहले वाला skip हो जाएगा बोथ blocks of statement can never be execute दोनों blocks जो होंगे if का और else का वो कभी भी एक साथ execute नहीं होते बोथ blocks of statement can never be skipped और ना ही ऐसा होता है कि दोनों blocks जो हैं वो skip होगा तो इसको लिखने का तरीका क्या होता है सबसे पहले हम लिखते हैं if उसके बाद test expression उसके बाद जो हमारे और उसके बाद जो statement यह statements होती है वो लिखते हैं इसकी एक example देखते हैं हम दो variables लेते हैं एक variable a और एक variable b a को हम 2 sign करते हैं और b को 5 उसके बाद if और condition लगाते हैं और b greater than a अगर b greater than a हो तो print क्या हो b is greater than a else print a is greater than b अगर if वाली condition true होगी तो इसके बाद जो block होगा उसका वो execute होगा और अगर यह condition false होगी तो else के बाद जो block है उसका वो execute होगा इसको देख लेते हैं पाईचाब में implement करके okay student समझें दो variable लिए variable a और variable b यह को हमने two sign किया और b को five अब a जो है वो b से छोटा है इसलिए इसके बाद जो condition है being greater than a यह true हो जाएगी और इस सूरत में इसके बाद जो print की statement है वो execute होगी इसको रंग करके देखते हैं होग्टूट में आता है b is greater than a अब b की value छोटी कर देते हैं और इसको रंग करके देखते हैं अब क्या होता है यह condition false हो जाती है साथ ही control हमारा यह पर आता है और उसके बाद जो इसका block होता है उसको execute करवा देता है मतलब यह अगर एक condition true होती है जो if की condition है अगर वो true होती है तो यह वाला block हमारा execute होता है और अगर if की condition false हो जाती है तो हमारा control else पर आता है और else के बाद जो इसको block होगा इसमें statement यह statements लिखी होंगी वो execute हो जाती है इसको देखते हैं इसको देखते हैं अगर हमारे पास if condition के बाद सिरफ एक statement है तो उसको हम किस तरीके से लिखेंगे उसकी example देखते हैं हमारे पास एक variable है a के नाम से उसको हम value sign करते हैं 3 और एक b के नाम से उसको value sign करते हैं 5 उसके बाद हम if की condition लगाते हैं if a greater than b और print a is greater than b अगर यह condition true होती है तो क्या print करवाए यह is greater than b students हमारे पास सिरफ एक statement है इसके बाद वो है print की अगर यह statements ज्यादा हो अगर हम इसके बाद ज्यादा instructions देना चाहते हैं तो फिर हम इस तरीके से इसको नहीं लिखते हैं फिर हम indentation के through इसको लिखते है इसके example देगते हैं कि- कि एप्रत कर दो और ए जे टो आव लुग का लुग कर दो चुर्व के लिड़ा वी को जाओ शुटता है A is greater than B अगर एक से रियादा स्टेटमेंट्स हैं तो हम इसको इस तरीके से लिखेंगे और अगर हमारे पास सिर्फ एक स्टेटमेंट है तो फिर हम एक सिंगल लाइन में इसको लिख सकते हैं इस तरीके से ओके स्टुरेंट्स शॉट हैं इस तरीके से शॉट हैं इस तरीके से शॉट हैं इफ और अल्स भी होता है इस तरीके स्टुरेंट्स इसके लिए सबसे पहले हम इसका संटेक्स देखते हैं सबसे पहले इसकी कंडिशन टू होने पर जो चीज हमने प्रेंट करवानी होती है उसको इस से पहले लिखते हैं उसके बाद टेस्ट एक्सप्रेशन आएगा उसके बाद एल्स और उसके बाद जो एल्स के बाद हमने प्रेंट करवाना है यह जो स्टेट्मेंट एक्सीक्यूट करवानी है हम उसको लिखेंगे इसको हम टर्नरी ओपरेटर भी कहते हैं और कंडिशनल एक्स्प्रेशन भी कहते हैं कि स्टूडेंट्स इसकी भी एक एक्जांपल देखते हैं इसको स्लाइड के पर देखते हैं इसमें होता ही है यह दो वेरियूब्स लेते हैं एक वेरिबल एक और एक वेरिबल करते हैं और वेरियूब्स लगाते हैं कि अगर यह बड़ा है बी से तो प्रेंट क्या हूँ कैपिटल है और अगर यह कंडिशन फॉल्स हो जाती है तो क्या प्रेंट हो हमेरे पास कैपिटल भी अब इसको हम दो तरी के से हैंडल कर सकते थे हम इफ लिखते हैं उसके बाद कंडिशन लिखते हैं और उसके बाद उसकी स्टेटमेंट लिखते हैं फिर एल्स लिखते हैं और उसकी स्टेटमेंट लिखते हैं एक यह तरीका था और एक तरीका है शौर्ट हैंड इफ एल्स जिसमें हम एक ही लाइन में इफ और एल्स को लिखते हैं और उसकी स्टेटम इसके बाद इसका कीवर्ड फिर वेरियबल का नेम फिर ग्रेटर देन साइन और फिर वेरियबल जो दूसरा वेरियबल है जिसके साथ हमने इसको compare करवाना है वो इसके बाद else इसके बाद print और फिर जो चीज़ हमने print करवानी है कि सुड्श के हैं एंड कीवर्ड क एंड कीवर्ड ऑग Comedy कि यूज्ड कि इसकलेटर एंड यूज सो मंजिशनल स्टेटमेंट्स जम हमने दू या दू से ज्यादा कंडिशन को गंबाइन करना हो तो हम के करते हैं and का keyword यूस करते हैं और हमें पता है ये अगर and में हम दू values देते हैं अगर दूनों true हो या दू conditions देते हैं दूनों true हो तो output में true आता है और अगर एक भी false हो तो और टूप में false आ जाता है अब इसको भी देखते हैं हमारे पास एक example है जिसमें हमने तीन वेरियबल किया है वेरियबल A, B और C A को हमने 20 sign किया है, B को 3 और C को 50 और अब हमने देखना है इन में से तीनों में से बड़ी value किसकी है A greater than B and C greater than A अगर A बड़ा है B से और C बड़ा है ये से तो क्या होगा? बोट conditions are true दोनों conditions क्या होंगी? true हो जाएंगी और अगर इन में से एक भी condition false होती है वो सूरत में इसके बाद जो statement है वो execute नहीं होती इसको हम example में देखते हैं बोट conditions are true A capital है B से और C capital है ये से अब C की value को हम ये से छोटा करते हैं अब ये condition false हो जाती है अब दोनों conditions true होंगी तो उसके बाद जो हम statement देंगे ये set of statements देंगे वो execute होगा अधर्वाइस कुछ भी नहीं होगा and के बारे में हम पहले भी class में discuss कर चुके हैं अब आते हैं और की तरफ और में क्या होता है the or keyword is the logical operator and used to combine conditional statements okay और में अगर दोनों में से एक condition भी true हो तो condition क्या होती है true हो जाती है अगर दो conditions है दोनों में से एक true होगी तो output में हमारे पास true आएगा और अगर दोनों false होगी तो output में false आता है है अगर की जगा और लिखता है अगर करने पर एक condition true हो रही है जिसमें एक capital है B से और दूसरी condition false हो जाती है C capital A और एक condition true होने पर हमें output true मिलती है और जैसे ही ये true होता है तो हमारा control इदर आता है और और both conditions are true को print करवा देता है screen पर अब दोनों conditions को false करके देखते हैं ये greater than B C greater than जैसे ही दोनों condition false होती है तो output में हमारे पास कुछ भी नहीं आता तो कि स्टूडेंट जब हम आते हैं प्रोग्राम की तरफ राइट अ प्रोग्राम देट इन पुटा नंबर एंप्ट वैंडर इवन और और उजिंग इफल्स स्ट्ट्चर्ट्ट्ट्ट्ट् स्टूडेंट्स हम कब इस्तेमाल करते हैं जब हमारे पास कुछ ना कुछ आउट्ट्ट में लाजमी आना हो अगर कंडिशन प्रू हो तब भी और अगर कंडिशन पॉल्स हो तब भी जैसा कि मैं एक एक्जेंपल देता हूँ अगर मेरे नमबर फॉट्ि से ब hackers है तो मैं पास हूँ और अगर फॉट्ि से कम है तो मैं फेल हूँ अगर इस चीज कि एक example है जिसमें हमने एक program बनाना है तो यूजर से input ले और input क्या हो एक number और find करें कि यह number even है या फिर odd हम हम क्या करते हैं एक number का variable लेते हैं नम की नियम से इंट इंपुट इंटरा नमबर इंट हम टाइप कास्टिंग के लिए इस्तमाल करते हैं उसके बाद इंपुट का function और जो message हमने print करवाना है वो डूबल काउट में लिखते हैं उसके बाद if num modulus operator 2 और equal sign और उसके बाद 0 इसका मतलब यह है कि जो odd नमबर है उसका remainder होता है और इवन नमबर है तो पूरे पूरे डिवाइड होते हैं और उसका remainder 0 होता है हमने यह condition लगाई है कि अगर नमबर 2 पे पूरा पूरा डिवाइड हो तो print क्या करें even otherwise क्या print करें number is odd हुआ हुआ है प्रोग्राम को रण करते हैं नमबर इस इवन नमबर इस और इस में क्या होता है अगर यह condition true होती है इस के बाद वाली तो नमबर even है अगर यह condition false हो जाती है तो सुरत में हमारा प्रोब्लम्स होती है उनको हम if false की मदद से solve करते हैं या handle करते हैं एक और एक्जम्पल देखोंगे इसके राइट प्रोग्राम राइट इन्पोसा इयर और फाइंड वैदर इटिज़र ली पियर और नौट उजिंग इफल्स स्टॉक्ट्चर अब ली पियर कौन से होते हैं हमारे जो एर होता है उसके अंदर 365 लेज होते हैं चार साल बाद एक एर आता है जिसको हम ली पियर कहते हैं जिसमें 366 लेज होते हैं जैसे हमारे पास 2004, 2008 और 12 ली पियर हैं और यह वो एर्थ हैं जिनको अगर हम फॉर्प में डिवाइट करें तो इसका रिमेंडर जीरो आता है यह प्रोग्राम बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं एक एर का वेरियबल लेते हैं उसके बाद इंट इंपुट इंटर एर अब इंट हम टाइप कास्टिंग के लिए यूज करते हैं अगर हम इंट नहीं लगाते तो इयर को एक स्ट्रिंग कंसीडर किया जाएगा इसलिए हम इंट यूज करते हैं टाइप कास्टिंग के लिए उसके बाद हम इफ की कंडिशन लगाते हैं इफ यह मॉर्जलस ओप्रेटर फोर और इकल टो जीरो अगर यह टूजन फोर होगा फोर पर डिवाइड होगा और उसका मॉर्जलस जीरो आएगा और प्रिंट क्या होगा किसा लीपियर और अगर हमारे पास यह टूजन थ्री होगा सूरत में क्या होगा इस कंडिशन फोल्स होगी और हमारे कंट्रूल एल्स के आएगा और प्रिंट क्या होगा इस नौटा लीपियर आज की लेक्चर में हमने इफ एल्स को देखा और हमने देखा शॉर्ट हैंड इफ और शॉर्ट हैंड इफ एल्स को हम किस तरह से हैडल करते हैं और इफ एल्स हम कब यूज करते हैं करते हैं